Prabha's kitchen recipe में आप लोगों का स्वागत है। आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं Indian style pasta. तो चलें शुरू करते हैं बनाना। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब, कमेंट, लाइक, शेयर ज़रूर करें। गैस पर हम एक कढ़ाई चढ़ा देंगे और उसमें हम डालेंगे चार चम्मच रिफाइंड तेल। तेल हमारा गर्म हो गया है। अब इसमें हम डाल लेंगे एक टुकड़ा अदरक का, जिसको हमने बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लिया है। अब इसमें हम डालेंगे एक कटी हुई प्याज, इसको भी हमने बड़े टुकड़ों में काटा है। अब इसमें हम डाल देंगे एक शिमला मिर्च, इसको भी हमने बड़े टुकड़ों में ही काटा है, क्योंकि इसमें सब्जियाँ जो भी पड़ेगी वो बड़े टुकड़ों में कटी हुई ही पड़ेंगी। तो अब हमने एक गाजर डाल दिया है इसमें। अब सबको हम तेज़ गैस पर चलाते हुए एक मिनट के लिए पकाएंगे। इसको हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। गैस हमारी इस समय एकदम तेज़ रहेगी, क्योंकि अगर तेज़ नहीं रहेगा तो ये पानी छोड़ देगा और कलर इसका चेंज हो जाएगा। तो इसलिए हमें इसको तेज़ गैस पर ही पकाना है। तो ये देखिए, इसको पकते हुए एक मिनट हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे ये टमाटर की प्यूरी। एक कटोरी प्यूरी हम इसमें डाल रहे हैं। टमाटर को उबाल करके हमने पीस लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे पाँच चम्मच टोमेटो सॉस। आप इसमें टोमेटो चिली सॉस भी डाल सकती हैं और एक चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक चम्मच बटर। सबको डाल करके हमें तेज़ गैस पर ही पकाना है इसको। गैस हमें धीमी नहीं करनी है। इसको दो मिनट के लिए हमें पकाना है। तो ये दो मिनट हो गया पकते हुए। अब इसमें हम नमक डाल देंगे। नमक थोड़ा हम कम ही डालेंगे, क्योंकि pasta को उबालते समय हमने थोड़ा सा नमक उसमें डाला हुआ था। तो अब इसमें हम थोड़ी सी डाल देंगे सीजनिंग, जो बाज़ार में बहुत आराम से मिल जाती है। अगर आपके पास ये सीजनिंग ना हो तो आप चिली फ्लेक्स और ऑर्गेनो भी डाल सकती हैं। अब ये हमने जो pasta उबाल करके रखा हुआ है, अब इसको हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिला देंगे।
खाने में बहुत अच्छा होता है, थोड़ा जूसी जूसी होता है तो बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि सूखा सूखा pasta खाने में अच्छा नहीं लगता है। तो इसलिए अगर आप टमाटर की प्यूरी डाल करके बनाएंगे ना तो बहुत अच्छा बनेगा और खाने में बहुत अच्छा लगेगा। तो ये हमारा pasta तैयार हो गया है। अब इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे पुदीना की पत्ती। इसको हम थोड़ा सा तोड़ करके इसमें डाल देंगे, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आ जाएगा। और थोड़ा सा डालेंगे इसमें हम धनिया की पत्ती। तो ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है, मन कर रहा है ना खाने का। तो आप लोग भी फटाफट बना डालिए और bacche तो दौड़ करके खाएंगे और बड़ों को भी ये पसंद आएगा। तो चलिए आप लोग भी फटाफट बनाना शुरू कर दीजिए। Agar Mera video पसंद आए तो सब्सक्राइब, कमेंट, लाइक, शेयर ज़रूर करें। Thank you, good day. फिर मिलते हैं किसी नई recipe के साथ।